दोस्तो PGM India Mutual Fund House अपना एक नया Fund of Fund का NFO लेकर आ रहा है लेकिन ये Fund of Fund जो ये ला रहे हैं ये equity में invest नहीं करेगा, ये invest करेगा Real Estate Investment Trust में, तो दोस्तो यहाँ पर आप ये समझ सकते हैं कि जब आप एक equity mutual fund में पैसा डालते हैं, तो वो आपका पैसा further equity में लगाता है, यहाँ पर इस fund में होगा क्या, जो आप पैसा डालेंगे, वो पैसा ये आगे Real Estate में लगाएगा, Real Estate में भी अगर हम बात करते हैं, तो यहाँ पर allocation majorly रहने वाला है, US की market का, उसके अलावा Japan, UK, ऐसी countries की Real Estate में ये पैसा लगाने वाला है, तो इस वीडियो में हम detail में देखेंगे, ये कहाँ पर अपना major पैसा लगाएगा, इसने returns अभी तक कैसे दिये, और end में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको invest करना चाहिए या नहीं, और किस investor को यहाँ पर invest करना चाहिए, तो आईए देख लेते हैं ये वीडियो, तो दोस्तों ये एक fund of fund है, यानि कि ये directly किस एक open ended scheme है, open ended scheme का मतलब दोस्तों ये हो जाता है, कि ये NFO period खतम होने के बाद भी आप इसमें invest कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इस NFO में अगर आप invest नहीं कर पाए, तो आप आगे इसमें invest नहीं कर पाएंगे, और सबसे important बात जो आपको इसमें invest करने से पहले याद रखनी है, वो ये है, कि अगर आप एक very high risk investor है, तो ही ये आपके लिए suitable है, अब दोस्तों हम ये समझ लेते हैं कि इस fund में invest करके आपको क्या benefit हो सकते हैं यहाँ पर, तो सबसे पहली बात है दोस्तों एक uniqueness आपको यहाँ पर मिल जाती है, क्योंकि ये जो real estate में invest भी करेगा, तो ये इं Indian investor आपको एक अच्छी uniqueness मिल जाती है, एक तो ये इंडिया से भाहर invest करेगा उस चीज के लिए, और दूसरा जिन sectors के ये इंवेस्ट करने वाला है, उसके लिए आप यहाँ पर देखेंगे grade offices, logistics, school storage, facilities, warehousing, data centers, healthcare, ऐसे अलग-अलग type की real estate में ये इंवेस्ट करने वाला है, जिसका जादा इंडिया में अभी scope नहीं हुआ है, दूसरी चीज़ दोस्तो आजाती है, कि potentially ये inflation beating return आपको generate करके दे सकता है, long term में, तो आपको एक uniqueness के साथ ये मिल जाता है, कि एक ऐसा और instrument आपको मिल रहा है, जो आपको inflation beating return generate करने की कोशिश करेगा, तीसरी चीज़ दोस करने पड़ते हैं, लेकिन यहां पर आप 5000 रुपे से भी real estate का exposure अपने portfolio में ले सकते हैं, तो ये एक अच्छी बात यहां पर लगती है, और दोस्तो इसके अलावा ये आपके portfolio को एक diversification दे देता है, अगर आप invest कर रहे हैं, securities में, stocks में, इसके अलावा पीपेफ वेगरा में भी invest करते हैं, तो उसके अलावा एक real estate का छोटा मोटा अगर आप allocation अपने portfolio में रखते हैं, तो आपके portfolio को एक अच्छी diversification यहां पर मिल जाती है, और दोस्तो जैसे कि मैंने आपका बताया था कि ये PGM के ही एक global fund में invest करेगा, तो PGM का real estate एक बहुत बड़ा real estate है, आप यहा पर चल रहा है, और top two global real estate investment manager में से एक PGM real estate है, अब दोस्तो अगर हम future की और global trend की बात करते हैं, real estate को लेकर, तो आपको यहां पर सबसे अच्छी बात क्या है कि COVID-19 अब खतम होने की कगार पर आने लगा है, तो उसकी वज़े से offices open होने लगे हैं, offices open होने लगेंगे तो दीर दीरे उनकी demand बढ़ेगी और उनका rental बढ़ेगा, और उसके साथ दोस्तो अब जो नए offices भी बन रहे हैं, वहां पर एक अच्छी बात क्या है कि जो quality है उनकी वो जादा better बन रही है, तो ये एक अच्छी बात यहां पर देखने को मिलने वाली है, कि जो offices भी बनेंगे, उनक हम इसकी investment strategy पर यहां पर बात करते हैं, तो यहां पर investment strategy अगर हम समझते हैं, तो आपको सबसे पहले देखने की बात है, कि ये global companies में invest करेगा, और 30 से 45 इसके portfolio में securities यहां पर रहने वाली है, और उनको अपने portfolio में add करने के लिए bottom up approach का use करने वाले हैं, यानि कि सबसे पहले द किसी भी company को अपने portfolio में यहां पर add किया जाएगा, अब दोस्तों अगर मैं top 10 holdings पर यहां पर बात करता हूं, तो सबसे ज़्यादा holding रहने वाली है pro logis की 6.4% के आसपास, उसके बाद well tower की 6.3%, equity, residential की 4.8% और life storage की 4.4% के आसपास यहां पर रहने वाली है allocation, अब दोस्तों अगर मैं 10 companies के portfolio की और briefly आपको यहां पर बताता हूं, तो सबसे पहले जिसनी सबसे ज़्यादा allocation है pro logis की, यहां पर अगर आप देखेंगे तो यह एक industrial rates है, जिसमें यह पैसा आपका invest होने वाला है, तो 6.4% allocation इसमें रहेगी, well tower की अगर हम बात करते हैं, तो इसके पास largest exposure है senior housing का, large cap healthcare rates का यहां पर आपको portfolio मिल जाता है, और equity residential की अगर हम बात करते हैं, तो equity residential में 78,000 से जादा की units का portfolio है, वहीं दोस्तों life storage की अगर हम बात करते हैं, तो यह fourth largest owner है self storage facilities का USA में, तो यह अलग-अलग type की properties हैं, जिसमें आपका पैसा लगने वाला है, इसमें आप हो जाती है, residential property भी includes हो जाती है, और self storage facility जैसी, अलग-अलग different kind की आपकी property यहां पर रहती है, तो काफी different यहां पर अच्छी diversification आपको मिल जाती है, real estate में अगर आप invest करना चाते हैं, वहीं दोस्तों अगर मैं country wise allocation पे सबसे बहले बात करता हूं, तो आप यहां पर देख सकत जापान 8.4% allocation और UK में 6% allocation है, तो यह अलग-अलग countries के allocation यहां पर दी हुई है, जिसमें आपका पैसा real estate में invest होगा, वहीं अगर हम real estate के sector पे बात करते हैं, तो यहां पर आप देख सकते हैं, right में कि सबसे जादा जो आपका पैसा लगने वाला है, वो residential property में लगेगा 22.8% क आसपास पैसा लगेगा, retail property में 11% पैसा लगेगा, hotel and resort entertainment इन सब sectors में 10.5% के आसपास पैसा लगेगा, healthcare, storage, property, specialty, office space, तो यह अलग-अलग real estate के अंदर भी diversification रहने वाली है, जहां पर आपका पैसा लगने वाला है, तो अलग-अलग countries की diversification रहने वाली है, उसके साथ अलग-अ real estate अलग-अलग sector की यहां पर allocation आपको मिलने वाली है, तो काफी diversified portfolio आपको यहां पर देखने को मिलने वाला है, अब दोस्तों सबसे important बात आजाती है, जो शायद आप सभी लोग जिसका wait कर रहे होंगे, कि इस fund ने अभी तक return कैसे दी है, कैसी इसने performance अभी तक दी है, तो दोस्तों, अगर मैं इस fund की बात करता हूँ, यानि कि PGM Global Select Real Estate Securities Fund की, जिसमें हमारा fund पैसा लगाने वाला है, तो अगर हम उसकी year to date return देखते हैं, तो 16.12% की दिख रही है, काफी अच्छी return दिख रही है, एक साल की अगर हम बात करते हैं, 25.77% की return दिख रही है, एक परसन म प्राइजे काफी अच्छे हो गए है, काफी demand बढ़ चुकी है, प्रॉपर्टी की rental दुबारा से बढ़ने लगा है, तो उसकी वज़े से पिछले एक देट साल में प्रॉपर्टी की काफी अच्छी returns यहां पर आपको देखने को मिल रही है, तीन सालों में भी दोस्तों 9. 9.6% की return है, जो की एक अच्छी return सी आप मान सकते हैं, आपको दोस्तों यहां पर इस fund की return को equity की return से compare नहीं करना है, यह चीज़ आपको समझ कर जलनी है, कि यहां पर जो return आपको मिलेगी, वो comparatively कम मिलने वाली है, वहीं दोस्तों 5 सालों में 6.63% की return यहां पर आप देख सकत यानि कि 12 October 2015 में जब यह launch हुआ था, वहां से अभी तक 6.9% की return दिया है, तो दोस्तों 6.65% की return आप मान के चलिए long term में जो यहां पर अभी तक दिख रही है, वो समझ कर आपको यहां पर invest करना है, यह चीज़ आपको बहुत जादा important हो जाती है, कि आपको यह expect नहीं करना ह कि यह equity की तरह 30-40-50% की return देने वाला कोई fund रहने वाला है, अब दोस्तों quickly में इस fund की और basic details के बारे में आपको बता देता हूं, तो यह एक open-ended scheme है और यह अपना जो major पैसा लगाने वाला है, वो rates में लगाएगा या equity related securities में भी यह लगा सकता है, real estate companies की, अब दोस्तों अ जादा units 90 days के अंदर बेचेंगे, तो आपको 0.5% का exit load देना होगा, 90 days के बाद आप कोई भी unit बेचते हैं, तो वहाँ पर कोई exit load नहीं देना है, अगर आपको इस NFO में invest करना है, तो आपको कम से कम 5000 रुपे से यहाँ पर शुरुबात करनी होगी, अब दोस्तों बात आती यह 6.6-7% के आसपास की return इसने since exemption generate करके दिये, जो कि एक मुझे नहीं लगता है, एक very high risk लेने वाले investor generate करके खुश होँगे, तो overall मुझे लगता है कि आपको ऐसे fund में अभी avoid करना चाहिए, rates में अभी मुझे लगता है, और time देना चाहिए, इंडिया में जब थोड़ा ज